हेलो दोस्तों, Sudhir technical में आप सभी का स्वागत है। आज हमारा टॉपिक है encoder. Encoder बेसिकली होता क्या है? Encoder एक ऐसा डिवाइस होता है जो किसी मैकेनिकल मूवमेंट को इलेक्ट्रॉनिक सिग्नल को में कन्वर्ट कर देता है या इनकोड कर देता है, इसलिए हम इसको encoder कहते हैं। Encoder सिग्नल को डिजिटली फॉर्म में कन्वर्ट करता है और किसी भी मूवमेंट, encoder कई प्रकार के होते हैं जो हमारी एप्लीकेशन के अकॉर्डिंग बनाए जाते हैं, या encoder कई प्रकार के होते हैं जो इसकी एप्लीकेशन के हिसाब से दिए हुए होते हैं। इनको चलिए हम इन encoder के बारे में विस्तार पूर्वक जानें, और इसके लिए सबसे पहले आप इस चैनल को लाइक कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए और कमेंट जरूर कीजिए ताकि मुझे पता चलता रहे कि आप लोगों को मेरा वीडियो कैसा लगा। चलिए सीखते हैं।
Sudhir technical में एक बार फिर से आपका स्वागत है। अब हम encoder के टॉपिक के बारे में विस्तार पूर्वक जानेंगे। Encoder होता क्या है? Encoder वो encoder एक ऐसा डिवाइस होता है, एक ऐसा इक्विपमेंट होता है जो कि मूवमेंट को, किसी भी मूवमेंट को इलेक्ट्रिकल या डिजिटल सिग्नल्स में कन्वर्ट करता है, उसको हम encoder कहते हैं। वो इसके मोशन को, जो उसके पोजीशन, वेलोसिटी या डायरेक्शन के अकॉर्डिंग उसके मोशन को कंट्रोल करता है, वो encoder कहलाता है। चलिए अब हम इसके प्रकार के बारे में जान लेते हैं, प्रकार देख लेते हैं। बेसिकली encoder दो टाइप के होते हैं, पहला है लीनियर और दूसरा है रोटरी। लीनियर और रोटरी इनमें भी दो प्रकार होते हैं, एक तो incremental होता है, दूसरा absolut होता है। और अब हम इसको सबसे पहले हम लीनियर के बारे में डिस्कस कर लेते हैं। लीनियर encoder में सेंसर और ट्रांसड्यूसर इसके जो रीडिंग हेड होता है उसके साथ लिंक्ड होता है, और सेंसर स्केल, जो स्केल दी हुई होती है, जैसे कि ये स्केल दी हुई है, इसके इसकी स्केल को को रीड करता है। इसमें नंबर ऑफ पार्ट में ब्लैक जैसे इसमें दिया हुआ है, कोडेड लाइट और डार्क, लाइट और डार्क, जो लाइट पैटर्न है और डार्क पैटर्न है उस पैटर्न को रीड करता है। इसके अकॉर्डिंग एनालॉग और डिजिटल सिग्नल कन्वर्ट करता है, जैसे कि इसमें दिया हुआ है। और उसके अलावा जैसे आ, ये रोटेशन ऑफ डिस्क, अब ये इसका जिस हिसाब से ये डिस्प्लेसमेंट होगा, इसमें दो सेंसर लगे हैं, दोनों एक दूसरे के नब्बे डिग्री के फेज डिफरेंस से है। इसमें चैनल, इसमें दो चैनल आउटपुट यूज करते हैं, क्योंकि हमको ये दो ही चैनल इसलिए आउटपुट यूज करते हैं क्योंकि ये एक एक चैनल यूज करने में हमको एक्यूरेसी नहीं मिलती, हमको दो चैनल ज़्यादा प्रभावी होते हैं। इसलिए अब हम यहाँ पे देख रहे हैं कि पहले अगर इसका मूवमेंट राइट डायरेक्ट लेफ्ट से राइट डायरेक्शन में अगर होगा तो हमारी पल्स इस फॉर्म में जनरेट होगी।
और अगर ये ये पहले चैनल में इस फॉर्म में जनरेट होगी, दूसरे चैनल में उसके नब्बे डिग्री के डिस्प्लेसमेंट में होगी, जो दिया हुआ उस हिसाब से जनरेट होगी। अगर हम इसको इसका motion right to left right to left इस डायरेक्शन में होगा तो इसकी पल्स इस हिसाब से जनरेट होगी। ये ये हमारा linearencoder का डिस्क्रिप्शन हो गया है। अब encoder के अब हम rotary encoder के बारे में डिस्कस कर लेते हैं। ये rotary encoder का डायग्राम बना हुआ है, इसमें एक साथ लाइट सोर्स लगा हुआ है जिसे एल ई डी कहते हैं, दूसरे साथ फोटो डिटेक्टर लगा हुआ है जो कि इसके जो यहाँ से जब ये इसकी रोटरी डिस्क जो ग्लास डिस्क है ये मूव करेगी तो इसके अकॉर्डिंग ये सिग्नल ये एक्सेप्ट कर लेगा, इसके पल्स के फॉर्म में जनरेट कर देगा। अब ये इसका इंटरनल डायग्राम हो गया। incremental encoder के बारे में डिस्कस कर लेते हैं। incremental encoder बेसिकली ये एक पारदर्शी डिस्क होती है, यानी ट्रांसपेरेंट डिस्क होती है और इसमें ऑपिक्यूस पार्ट में डिवाइड होती है, यानी अपारदर्शी पारभासी जिसको कहते हैं उसके पार्टों में डिवाइड होती है, जो कि इक्वल स्पेस होता है। और जब ये मूव करती है, जब अपना टर्निंग मूवमेंट लेती है तो इसमें एक साइड जो एल ई डी होती है, एल ई डी लाइट source होता है, दूसरा टाइप डिटेक्टर होता है। जो सिग्नल्स जो होती है ये इसके डिटेक्टर में सेंस कर ली जाती है और ये जो सिग्नल्स होते हैं इसके अकॉर्डिंग ये पल्स जनरेट होती है। यहाँ पे भी हम दो दो चैनल यूज़ करते हैं क्योंकि ए और बी, और दोनों चैनल के बीच में नब्बे डिग्री का phase difference, electrical phase difference होता है। एक चैनल प्रभावी इतना इफिशिएंट या प्रभावी नहीं होता कि ये रीड कर पाए, इस कारण हम इसको ज़्यादा एक्यूरेसी देने के लिए यहाँ पे हम दो चैनल यूज़ करते हैं। ये हमारा, और इसमें एक बात और है कि ये जो दो सिग्नल चैनल होते हैं ये दोनों काउंट होते हैं और टोटल काउंटिंग का सिग्नल आउटपुट जनरेट होता है। अगर incremental encoder में पावर चला जाता है तो ये काउंटिंग इनिशियल काउंटिंग चालू कर देता है, क्योंकि और हमको इसको अगर दोबारा चालू करना है तो इसको हम होमिंग पोजीशन पे लाना पड़ेगा।
इसमें तीसरी L E D jet homing के लिए होती है जो कि जेट पल्स जनरेट करती है।
अब हम absolute encoder के बारे में डिस्कस करेंगे। absolute encoder और इनका manufacture absolute encoder, incremental encoder दोनों में एक ही कंपोनेंट से मिलके बने होते हैं, लेकिन इसमें जो जो इसमें ग्लास डिस्क होती है वो नंबर ऑफ कॉन्सेंट्रिक सर्कल्स से मिले के बनी हुई होती है। सर्किल के पैटर्न में होता है, इसमें बहुत से सर्किल या केंद्र होते हैं, एक ही केंद्र के बहुत से सर्किल बने होते हैं। और यहाँ भी नंबर ऑफ इसमें number of light emitting diode होते हैं और और इसके अकॉर्डिंग फोटो ट्रांजिस्टर लगे होते हैं इसके दूसरे एंड पे, या जिसे फोटो डिटेक्टर कहते हैं, और इसके पैटर्न यूनिक पैटर्न होते हैं और यूनिक पैटर्न के अकॉर्डिंग ये सिग्नल आउटपुट जनरेट होता है। और ये जो सिग्नल आउटपुट जनरेट होता है उसको हम डिटेक्ट करके उसके आउटपुट को रोटेटिंग डिस्क के जो आउटपुट है उसको बाइनरी कोडिंग या लाइट कॉन्फ़िगरेशन द्वारा रिसीव कर लिया जाता है। जो बाइनरी कोडेड आउटपुट जनरेट होता है जिसको रिसीव कर लिया जाता है इलेक्ट्रॉनिक सर्किट द्वारा। इनके पल्स, इनके जो पैटर्न हैं ये जो दिए हुए हैं ये एब्सोल्यूट के हैं और ये incremental का दिया हुआ है। एब्सोल्यूट में जिसमें नंबर ऑफ एल ई डी transmitter और फोटो डिटेक्टर दोनों लगे होते हैं जिनके सिग्नल जनरेट होते हैं, जिसके बाद ये सिग्नल उसमें दिए हुए कॉन्सेंट्रिक सर्किल के अकॉर्डिंग ये सिग्नल जनरेट होते हैं और आउटपुट सिग्नल आउटपुट जनरेट होते हैं। और इसमें दो सिग्नल दो चैनल यूज होते हैं जो एक दूसरे के नब्बे डिग्री के डिफरेंस में होते हैं और जिसके कारण ये आउटपुट ये पल्स इस रूप में इस डिज़ाइन में दी हुई। यहाँ अदर टाइप के भी encoder यूज होते हैं जैसे magnetic encoder, Hall effect encoder, optical encoder, laser encoder, inductive encoder और capacitive encoder.
यहाँ हम प्रैक्टिकली मूवमेंट करते देख रहे हैं कि encoder का एक्चुअल एप्लीकेशन क्या होता है। ये एक मशीन के नीचे कंटिन्यू मूव कर रहा है। अब ये डिफरेंट टाइप ऑफ encoder हैं जो मशीनों में यूज़ होते हैं। ये एक दिया हुआ है, ये इसकी शाफ्ट वगैरह है, सॉफ्ट है, और ये उसका ये क्रोन्स कंपनी का है। ये इसमें सेंसर है जो उसको एल ई डी होमिंग पोजीशन बताता है। और ये एक और है, पी एंड एफ का encoder यूज़ किया गया है। ये हमारे फिलर, can filler में यूज़ होता है। ये वहाँ पे पोजीशन को बताता है कि एक्चुअल अभी क्या मूवमेंट है और ये किस कंडीशन में कहाँ पे लगा हुआ है। अब हम यहाँ पे encoder का इंटरनल सर्किट दिखाते हैं। ये हमारा encoder है और अब हम इसको खोलेंगे। इसको हम यहाँ से इसको प्रेस करके यहाँ से खोलने की कोशिश करेंगे। ये सर्किट की ये डिटेक्टर यूनिट है, ये इसका डिस्क है जो सामने दिख रही है डिस्क है, और इस ये इसकी सॉफ्ट है। इस प्रकार। इन।